नमस्ते दोस्तों तो आज मैं आप लोगों से बात करूंगा अबाउट दे मेकानिजम आफ आक्षिन आफ तो फॉर्स टे टॉबरकलो ड्रक एके करके सब ड्रक डिसकस करेंगे सबसे पहले आई सुनियाज़ट इसो नियड़ेट का मेकानिजम आक्षिन यह होता है इट इनहीं बेट्स मैकोलिक आज़सर्ट अब कुछोगे सब इससे क्या हो रहा है मैकोलिक आसट संथे इसके निबशेंट से बेसिकली मैकोलिक आज़सर्ट is an integral part of the mycobacterial cell wall जो mycobacterium tuberculosis है bacteria जो उसकी cell wall है mycobacterial cell wall का integral part है mycolic acid इसको inhibit करने से mycolic acid नहीं बनेगा तो mycobacterial cell wall ठीक से बन नहीं पाएगा और जब cell wall ठीक से नहीं बनेगा तो obviously tubercle bacilli मर जाएगा उसकी death हो जाएगी ठीक है तो यह कैसे करता है यह आपनों को जानना जरूरी है this it basically दो enzymes को inhibit करता है isoniazid एक का नाम है catalase peroxidase ठीक एक enzyme को inhibit करता है उसका नाम है catalase peroxidase और एक कौन सी gene से encoded है यह भी याद रखना आपको जरूरी है by the cat g gene ठीक एक हो गया catalase peroxidase encoded by the cat g gene और जो दूसरा enzyme होता है जो इसके साथ involved होता है उसका नाम है खुडूरी है और जिदेन प्रूब और जो ट向ा तर से सह करहते है onipe कारियर प्रोटीन रिड़क्टेस एंड इस बेसिकली एंकोड़ेट वाइद आई एन एच एजीन तो जो बेक्टीरिया के अंदर जो रेजिस्टेंस आती है वो बेसिकली इसी के वज़ा से आती है आई एन एच ए या काट जी में अगर म्यूटेशिंज या चेंजेस हो जाए है सो माइको बेक्टिरियम टॉबर क्लोसिस में रेस्टेंस आ सकती है अगेंस्ट आइसोनी आज़र ठीक है सो दो एंज़ाइम्स काटिलेस पर ऑक्सिडेस और दूसरा एनॉयल एसाइल कैरियर प्रोटीन रिड़क्टेस विच आर इन्वल्ड इन्वल्ड इन सिंथिस ऑफ माइकोलेक असेड ठीक है यह होगया मेकानिजम अफ आक्शिन और इसके आने बात करेंगे अगले अपिसोड में तब तक के लिए करौन कुमार साइनिंग आफ बाई बाई